नमस्कार दोस्तों जै मातादी दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शागत है दोस्तों धनुरासी वालो आने वाले अगले नौ दिनों में खूलेगा बंद किश्मत का ताला जी हां दोस्तों दोस्तों कर्यू का शब्षे बड़ा उलिट फिर आपकी कुंडली में होता दोस्तों यकीन मानिये और विडियो को आप लूँ अंद तक जरूर देखेगा दोस्तों हम आपको पूरी जनकारी देंगे दोस्तों आपके जिगन में अब महाचमतकार होने की नई शुरुवात हो चुकी है दोस्तों आने वाले नौदन के अंदर आपकी कुंडुली में लक दोस्तों यत्तीन ग्रह माता लक्ष्मी को आपके कुंडुली के ओर आकर्शित कर चुके हैं जिस कारण से आपके जिवन में अब अचानंग से धन्तोलत की बेश्मार बरसात होने वाली है दोस्तों आप भिखारी भी राजा अचानंग से बनता हुआ दिखारी देगा दोस दोस्तों आपके कुंडली में अब कुछ ऐसा बदलाव अचानक से होने वाला है जो कि दोस्तों सभी के होस उड़ा देने वाला है दोस्तों अब कई बदलाव अचानक से आपके जीवन में होना शुरू हो जाएगा दोस्तों नौ दिनों के बाद आपके कुंडली में जितने भी दुश्वन और जलने वाली लोग महजुद है अब उनके होस उड़ते हुई दिखाई देने वाला है क्योंकि दोस्तों आपके जीवन में नए चमतकार की शुरूआती होती हुई दिखाई दे रही है दोस्तों अब आपके जून के कई छेत्रों में महा परवर्तन होने वाली है दोस्तों जानकर आप लोगों को बहुत ये खुशी महसुस होगी जी हां दोस्तों आज के वीडियों आप सभी के लिए बहुत इखास और बहुत इंपोर्टेंट रहने वाला है दोस्तों आप लोग इस व दोस्तों शाती यह नुदूरिपना नभर्त अचुंच के लिए उस में सइसरा आपके घर के महाल और पर वरजगो में क्या का شुदार और बगलाविए देखने को धिक्रिम्ही फैसरे को परते एक चेतर में आपको क्या-क्या बदला और चमतकार भी देखने को मिलेंगे तो दोस्तों चले बात करते हैं वीडियो की शर्वात करते हैं उससे पहले जो भक्त मातालच्मी के सच्ची और प्यारे भक्त हैं वे वीडियो को लाइक करें जो फ़िले उससे इने वालच्मी के सच्ची और प्यारे लाइक करते हैं तो दोस्तों आने अलच्चमी आप सभी के लिए बहति लाफ्परत और अच्छा समी रहेगा दोस्तों कि किशी इंसान ने बड़ा खूब और सच ही का है कि वो इंसान आपका मूल कभी नहीं समझ पाएगा जिसके लिए आप हमेशा हाजिर रहते हैं दोस्तों कि मूँ के आगे अलग और पीट पीछे अलग बोलने वाले से आप हमेशा सोसल डिस्टेंड बना कर रखें क्योंकि यसा लोग करोना से भी खतरनाक होते हैं दोस्तों एक बात आप लोग हमेशा अपने जुनकाल में जरूर ध्यान में रखीगा कि दोस्तों इज़त किसी इंसान की नहीं होती है होती है तो बड़की जरूरत की होती है दोस्तों अगर जरूरत खतम तो इज़ अबाद से आपके जून के इशारे बेड़ी कारे बन जाएंगे तो दोस्तों आई जान लिते हैं बात करते हैं कि अगले आने वाले नौध दना के अंदर आप सभी की जूनकाल में आपको क्या क्या कोछ प्रजा मिलने वाली है और या दोस्तों या समी रोजी रोजगार की तलास भी खतब होगी और जो लोग भाले से ही कहीं पर कायरत हैं उन्हें महत्पूश जिमदारी या प्रसंसा या मन चाही जगह पर नियुक्ती अध्वात्ता वदला भी मिल सकता है यदि आप लंबे समय से किशी भूमी भवन या वाहन आदी के करे विकरे की सोच रहे थे तो यह समय आपकी चाह भी पूरी हो सकती है दोस्तों यदि भूमी भवन या पेत्री समपती से जड़ा कोई मामला कोट का चरी में चल रहा है तो वा भी आप सी समझोते से कोट के बाहर ही सोलजा जाएगा जिससे आपके मन को काफी राध भी मिलेगी और सुक से विधा से जोड़े किसी ने चीज को खरदने से घर में खोशियों का महौल भी रहेगा और यहस में कमिसन पर खाम करने वालों के लिए बिसेस रूप से सुब साबित होगा और परिछा पर्धिकताओं की तैयारे में चुटे छातरों को उनकी मेहनत के नुशारी परिणाम प्राप्त होंगे और यहस में संतान पक्ष की और से कोई उपलवदियां आप भी खुशियों और मान शमान का कारण भी बनेगी और यहस में धार्मी समाजिक गतिवदियों में सामिन होने का मौका भी आपको मिलेगा और प्रेम संबन आप से विश्वास और निक करने से रुकावा काम भी जल्दी पूरी हो सकती हैं और किशी तरह के विबादों में पढ़ने से आप को यहस में बचना चाहिए आप किशी तरह के विचारों में खोई रह सकती हैं इससे कोई खास मुखा आपके हां से निकल सकता है और विजनेस में मुनाफिका योग यास में बन रहे हैं और यास में नई विजनेस में पेशा लगाने स्पहले बड़ों के राय बिल्कुल ही आप लें और बड़े बुजर्ग कासरबाद ले आपका अच्छा गुजरीगा होगी आपको यास में अचानलाब होगा और मातापिता का स्वास यास में बहतर बना रहेगा आपके कार जंटा में बड़त्रि होगी और अपने इस देव को फूल अरपित करें दोस्तों की शाध सम्मन हमेशा बहतर होंगी और यास में किसी नहीं बात युजना या काम के लिए समें सही है कुछ नया करें तो आप के लिए भी अच्छा रहेगा उप्रेम के मामलों में सफलता आप उयसमें मिल सकती है